महराष्ट में मराथी साहित्य के द्वारा ही स्वराज, स्वदेशी, स्वभवासा और स्वव संस्कृति की चेतना का विस्तार हुआ। अर्वे का महिला ससक्ति करन अभ्यान, महराष्ट का ओद्यों की करन, कृष्टि सुध्यार के प्रयास, इन सब की प्राण शक्ति मराथी भाषा थी। हमारे देश की सांस्कृतिक विवित्ता मराथी भाषा चे जूड़कर और सम्रुद्ध हो जाती है। साथियों, भाषा सिर्फ बाद्चित का माध्यम नहीं होती। भाषा का संस्कृति, इतिहास, परंपरा और साइत्य से गहरा जुड़ा होता है। हम लोक गायन पोवाडा का उदान ले सकते हैं। पोवाडा के माध्यम से छत्रपती, सिवाजी, महारावजा, दूसरे नायकों के शोर्य गाता हैं। कई सज्यों के बाद भी हम तक पहुंची है। यह आज की बीड़ी को मराठी भाषा की अध्भूत देन है। आज जब हम गणपती पूजा करते हैं, तो हमारे मन में स्वाभाविक रूप से सब्द गुनते हैं, गणपती बापा मोरिया। यह केवल कुछ सब्दों का जोड नहीं है, बलकि भक्ती का अनन्त प्रवाह है। यही भक्ती पुरे देश को मराठी भाषा से जोडती है। इसी तरह स्री विठल के अभंग को सुनने वाले भी स्वतह मराठी से जोड जाते हैं। साथियों मराठी भाषा को यह गवरव दिलाने के लिए मराठी साहित्यकारों, लेखकों, कम्यों और असंख्य मराठी प्रेम्यों ने लंबा प्रयास किया है। मराठी भासा को क्लासिकल लेंग्वेज की मान्यत्ता के रूप में कई प्रतिभासाली साहित्यकारोगी सेवा का प्रसाद मिला है इसमें बार साती जामेगर, मात्माज्योति भाफुले, सावीति भाफुले, कुष्णाजी प्रभागर, खाड़िद कर, केशव सूप, स्रिपाद महादेव माटे, आचारी अत्रे, शांता भाई शेड़के, गजानन दिगंबर, मारगुलकर, कुष्णागर जैसी भुभुतियों का योगजान अत्तुल निया है